दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल में। आज मैं आपको बताने जा रही हूं कि कैसे आप कर सकते हैं सात लहसुन के बीज से किसी को अपने वश में। जी हाँ दोस्तों, ये है महाशक्तिशाली Vashikaran जो किसी भी स्त्री या पुरुष को वश में करने के लिए किया जाता है। आपको पूरी विधि ध्यान से देखनी है, वीडियो को कहीं पर भी स्किप ना करें, नहीं तो आपको सही से समझ में नहीं आएगा कि इसे किस तरह से करना है। आज मैं आपको बताती हूँ इसे करने का बेहतरीन तरीका जिससे कि आपका काम जरूर बनेगा। और अगर आप किसी को अपने वश में करना चाहते हैं, किसी भी महिला को, किसी भी पुरुष को, तो आप कर सकते हैं। कई बार क्या होता है कि कोई लड़की आपको बहुत प्यार करती है, लेकिन अचानक से कुछ ऐसी समस्याएं आ जाती हैं जिसकी वजह से वो आपके जीवन से चली जाती है। तो आज मैं आपको बताऊंगी कि कैसे आप सिर्फ और सिर्फ सात लहसुन के दानों से, सात लहसुन की कलियों से आप कर सकते हैं किसी भी महिला को, किसी भी पुरुष को अपने वश में। तो आपको लेना है एक धागा। आप अपने घर में काला धागा ले लीजिए और उसके बाद आपको लहसुन के ऊपर इसे लपेटते जाना है। तो पहले दोस्तों याद रखें कि आपको सिर्फ एक मीटर धागा लेना है, एक मीटर से ज्यादा आपको नहीं चाहिए होगा। बस आपको एक मीटर धागे को ले लेना है और उसके बाद इसे अपने सामने रखना है और इस तरह से लहसुन के ऊपर लपेट के उसे इस तरह से बांध देना है। जी हाँ, जैसे जैसे आप इसको बांधेंगे आपको एक मंत्र का उच्चारण करना होगा जो कि बहुत ही आसान है। उस मंत्र का उच्चारण करते जाइए और लहसुन को इसके ऊपर इस तरह से बांधते जाइए। ये आप एक लहसुन जब बांधेंगे उसके बाद आपको इसी तरह से दूसरा लहसुन यहाँ पर बांध लेना है। तो पूरे धागे में आपको घुमा फिराकर इसको इस तरह से सारे लहसुन को बांधते जाना है और मंत्र को पढ़ते जाना है। दोस्तों मंत्र बेहद आसान है। मंत्र जो आपको बोलना है वो बोलना है ओम वश्यम कुरु कुरु स्वाहा, ओम वश्यम कुरु कुरु स्वाहा, ओम वश्यम कुरु कुरु स्वाहा। इस तरह से आप मंत्र को बोलते जाइए और लहसुन की कलियों को धागे में पिरोते जाइए, बांधते जाइए। और अंत में आपका उपाय जो है वो आपके लिए जरूर काम करेगा। आपके लिए आप अगर किसी को वश में करना चाहते हैं तो वो महिला आपके वश में जरूर आएगी। बस इस तरह से आपको लहसुन से उस महिला को वश में करना है। तो इस तरह से जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे दो लहसुन बांधे हैं, इसी तरह से आपको सातों लहसुन इसके अंदर बांध देने हैं, इस धागे में लपेट देने हैं। और उसके बाद जब आपकी ये माला तैयार हो जाएगी तब आपको इस लहसुन की माला को अपने घर में ऐसी जगह पर रख देना है जहां पर कोई भी इसे देखता ना हो।
जी हाँ, जैसे जैसे ये माला आपकी अलमारी में या कहीं भी किसी भी कपड़े में लपेट कर आप घर पे रख दीजिए और आप देखेंगे कि आपकी माला बनने से लेकर जब तक ये लहसुन सूख नहीं जाता रखे रखे, तब तक वो महिला आपके वश में रहेगी। ऐसा करके आप अपने मन के कार्य, अपना जो भी कार्य उस महिला से करवाना चाहते हैं वो करवा पाएंगे और आपको कोई भी समस्या नहीं होगी। आप इस उपाय को कीजिए दोस्तों। याद रखिए, आपको ये उपाय अच्छे मन से करना है। ये बात बिल्कुल ध्यान में रखिएगा कि आपको बिल्कुल भी इस उपाय को गलत मन से या गलत इच्छा से तो बिल्कुल नहीं करना है। अब आपने जब ये लहसुन की माला बनाई है तो आपको इस मंत्र को इक्यावन बार उच्चारण कर लेना है। जी हाँ, और आप इसे अपने सीधे हाथ में रख लीजिए इस तरह से, और जितनी बार, जैसे आपने इक्यावन बार माला जब मंत्र पढ़ा तो आपको इक्यावन बार इसके ऊपर फूकना होगा और उसके बाद इन पर आपको फूकते जाना होगा। अंत में जब ये माला आप अपनी कहीं भी पोटली बनाकर अपने घर में रखते हैं और उसके बाद सात दिनों में, दस दिनों में आप इसे निकाल लीजिए वहां से, और उसके बाद आपको इसे लेके जाना है और बरगद के पेड़ के नीचे आपको इसे गड्ढा खोद के दबा देना है। जी हाँ दोस्तों, ये बहुत ही ज्यादा शक्तिशाली उपाय है, इसका फल जरूर मिलता है और आप भी देखिएगा कि आप जिसे भी वश में करना चाहते हैं वो आपके वश में जरूर आएंगी। और हमें आप बताइए, अगर आपको कोई समस्या हो रही है, आपका कोई सवाल है तो आप हमसे पूछ सकते हैं। जी हाँ, हमारे वीडियो के कमेंट सेक्शन में लिखकर भी आप पूछ सकते हैं या फिर आप हमारे नंबर पर कॉल करके हमसे बात भी कर सकते हैं। तो दोस्तों, हमारा ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आप इसे अगर किसी के साथ शेयर करना चाहते हैं तो लाइक करके वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा।